नमस्कार स्वागत आपका न्यूस बाई स्कोप में चलिये बात कर लेते हैं जहरखन में ED की कारवाई को लेकर मनी लॉंडरिंग मामले में टिंडर कमिशन से जोड़ा मनी लॉंडरिंग मामला और इस मामले में लगतार प्रवर्तन निदिशाला यानि की ED आक्टिव है और आलमगीर आलम की गिरफतारी के बाद से ही लगतार कई नाम सामने आ रहे हैं इसी कड़ी में सामने नाम आया था मनीश रंजन का आईएस मनीर स्रंजन को समन किया गया 28 माई को उनसे 9 घंटे तक पुछताच भी हुई कई हम दस्तावेजों को लेकर वो पिछली बार पुछताच में शामिलों ने पहुँचे थे लेकिन एक बार फिर से अब उनसे आज पुछताच होगी पुछताच के लिए ED कारयले वो पहुँच चुके हैं और अब आज की पुछताच पर पुरी निगाहे ठीकी रहेंगी कि आज जो ED उनसे पुछताच करेगी उसमें क्या अहम सवाल होंगे और कौन से सवालों के जवाब ED तलाश रही है कैसे आगे कडियां जुडेंगे इन चीजों को हम समझेंगे हमारे साथ सायोगी निरज भी जुडे हुए हैं उनका रुख कर लेते हैं निरज एक बार फिर से आज पुछताच के लिए पहुँचे हैं मनीश रंजन आज क्या कुछ सवाल हो सकते हैं कौन से जो एहम सवाल हैं वो आज पूछे जा सकते हैं इस तरीके से कड़िया आप जुड़ती दिख रही हैं आपको टेंडर कमिशन से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में दूसरी बार आईएस मनी सरंजन से पूछताच होगी क्योंकि ग्रामिन विकास विभाग के पूर्व सची रह चुके हैं और मौजुदा समय में भू राजस्व सडक और भव निर्मान विभाग में बतार सची जो है वो अभी कार्यत है और टेंडर कमिशन से जुड़े मामले में उन्हें समन भेजा गया था दूसरी बार आज पूछताच होनी है साड़े दस बजे लगबग जो है वो पहुँचे हैं अपने साथ तमाम कागजाज जो है वो लेकर पहुचे हैं जो एडी के अधिकारियों ने पिछली पूछताच में मांगे थे पिछली पूछताच यानि की 28 में को हुई थी लगबग 8 से 9 घंटों तक पूछताच की गई थी और क्योंकि नाम उनका सामने आया था टेंडर कमिसन से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में जब मंत्री आलमगीर आलम की गिरपतारी हुई थी तब ये बताया जा रहा था कि मनीस रंजन जो की उस समय सचीव थे ग्रामिन विकास बिभाग के आलमगीर आलम की तरह उन्हें भी कमिसन जाता है और जब जहांगीर आलमगी संजीव लाज से पूछताच हुई थी तो कही न कहीं उन्होंने भी इनका नाम लिया था जिसके बाद ईडी ने समन भेज कर उन्हें वुलाया था और मामले में पूछताच की गई थी हलाकि जब 28 मई को पूछताच हुई थी तो बहुत सारे सवाल का जवाब मनीस रंजन नहीं दे पाया थे और जो सवाल पूछे गए थे एडी के अधिकारियों के ओर से जिसमें कहीं न कहीं उनकी सनलिपता की बाद भी जो थी वो कहीं गई थी जिसमें उन्होंने इनकार किया था और ये कहा था कि इस मामले से उनका कोई लिना देना नहीं है लेकिन जो आधार थे वो एडी के पास बहुत सारे पहले से मौझूद थे और उसमें अभी एड़ोन भी हुआ है तो कहीं कहीं कडिया जो है जुड रही है और इसी को लेखते हुए जो है इडी ने समन भी भेया था अब मामले में फिर से पूझताच होनी है पूझताच में क्या कुछ नए खुलासे होते हैं ये देखने आली बात होगी लेकिन इतना जरूर है कि मुश्किले जो हैं वो बढ़ सकती है क्योंकि इडी ने बहुत सारे आधार को जोड़ते हुए इन्हें समन भेजा था और द देश दिया था समोता वो भी अपने साथ लेकर मनिस रंजन पहुंचे होंगे और बहुत सारे जो इन्पूर्स पहले थे ये तो छे मई को छापे मारी हुई थी उसके बाद जो था ये मामला निकलकर सामने आया था लेकिन हम एक वर्स पीछे जाया यानि की विरेंदर राम मामला यानि की मुखे अभियंतर रचुके ग्रामिन विकाज विवा के जब पहली बार इस मामले में इडी ने कारवाई की थी तब भी कुछ इस तरह का मामला निकलकर सामने आया था और उसे समय से कडिया जो है जूड़ती भी दिखाई दिखाई दे रही थी और कुल मिला का जवाब पिछली पूश्टाच में जवाब दे पाया हैं और आज जब पूश्टाच हो रही है तो आज जो पूश्टाच हो रही है उसमें कितने सवालों का जवाब दे पाएंगे और उनके जवाबों से एडी के अधिकारी कितने संतुष्ट होंगे इस पर हमारी पहुंचे थे और उसके बाद फिर से उन्हें समन किया गया यानि कि इस पूरी कारवाई में आप देखे निरज दस्तावेज और प्रॉपर्टी से जुड़े हुए जो डीटेल्स हैं वो भी एक एहम घुमी का निभार है और कहीं न कहीं वो आधार भी बन रहा है लोगों को समन करने का उन्हें बुलाने का पुष्टाच करने का और फिर कारवाई करने का यानि कि दस्तावेजों और प्रॉपर्टी में ही सारी चीज़ें जुड़ी हुई है बिल्कुल देखें ये एडी के अधिकारी के जाज की प्रकेया लगतार जो है आगे बढ़ रही है और इडी इस दिश्टिकों से भी आगे काम कर रही है और ये भी कोसिस कर रही है कि जितने भी लोगों को समन भेजा गया है या फिर इस मामले से जुड़े वे जो लोग है उनके प्रोपर्टी को खांगाले में लगी हुए और उनके सोर्स अफ इंकम क्या कुछ रहा है क्या ये जो प्रोपर्टी बनाये गया है उसका कोई वैद या फिर वैद तरीके से जो है ये प्रोपर्टी बनाये गया है ये कड़ी से जो है वो जोड़ने की कोसिस की जा रह इन प्रोपर्टी बनाई है तो हो सकता है कि आने वाले समय में बड़ी कारवाई हो सकती है आया गया था किस तरह से यह पूरा मामला जो है चल रहा है और किस तरह से जो अन्य बेनिफिसेरी जो आभी तो लो जो एडी के पकड़ में आए हैं लेकिन बहुत आरे ऐसे लोग है जो एडी की अभी तक पकड़ में नहीं आ पाया है उस लिहाद से फिर टीम है वह जाच कर है उन बेनिफिसेरीस तक पहुचने की कोशिस कर रही है जिनका नाम अभी तक सामने नहीं आया तो हो सकता है इनसे पूछताज के बाद वो सामने आ सकता है और नए तथ्व जो है वो भी निकल का सामने आ सकते हैं तो इंतजार करना पूछताच के बाद क्या कुछ होता है क्या मुश्किले बढ़ती है या फिर इन्हें छोड़ दिया जाता है बिलकुल इंतजार रहेगा इस बात का कि क्या मुश्किले आगे बढ़ती है मनीश रंजन के लिए या फिर उन्हें पूछताच के बाद रहात मिलती है इस पर नज को उजागर करने के लिए उन नामों को सामने लाने के लिए इडी आज सवाल दाग सकती है मनीश रंजन से नजर आप बनाया रखिएगा निरज हमारी भी नजर लगतार इस पूरे प्रकरण पर बनी हुई है हम फिर से आप करू करेंगे फिलाल बहुत-बहुत धन्यवाद हम मामला ज्हारखंड में लगतार आगे बढ़ रहा है प्रवरतन दिश्चाले की टीम लगतार इस मामले में कारवाई कर रही है और लगतार कडियां जोड़ती जा रही है इसी कडिय में मनीश रंजन से पूछता चुनी है नजर बनी रहेगे कि मनीश रंजन से आज पूछत चात्रों के सपनों को सफलता की उडान देता गोल इंस्टिटूट आज जी है 61 सहर 150 प्रोजेक्ट और एक वस्तूविहार नई सोच नया घर बनाए रखिये अपना प्यार सेवा में है वस्तूविहार कमाल करते हो जी बच्चे घूमने की इतनी जिद कर रहे हैं और तोम हो की तुमें फूर्सात ही नहीं मिल रही अब इतनी गर्मी में जाए तो जाए कहां इस गर्मी में मस्ती और फन का आ गया है परफेक्ट डेस्टिनेशन वाइल्ड वाधी जहां है वाटर पार्क, बर्ड पार्क, फ्लावर पार्क, ट्राम्पलीन पार्क, अम्यूजमेंट पार्क, धाई सो फीट लंबा, जिप लाइन और क्रिकेट स्टिमुलेशन का खूब सूरत नजारा वाइल्ड वाधी, दस माइल चौक, रांची वाइल्ड वाधी यानि अनलमेटेड वान और अनलमेटेड मस्ती